ये हमें गोली से या जो भी हथियार से हमको हत्या किया जा रहा है, इसका मूल कारण है कि भारत में ब्राह्मणवादी व्यवस्था चल रहा है।
हम्म।
दलित के साथ ही बार बार ये घटनाएँ आए दिन होते रहता है।
हम्म।
तो समाज व्यवस्था अगर पढ़िएगा, जानिएगा, समझिएगा तो समाज व्यवस्था में जो चार वर्ण व्यवस्था बनाया गया है, चार ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, दलित को इस वर्ण व्यवस्था के अंदर ब्राह्मणों ने नहीं रखा है, यानी अछूत घोषित किया।
हम्म।
पच्चीस साल का बच्चा वहाँ सर में गोली लगने से मरा कि नहीं मरा?
मरा।
तो उनको किसान का वोट नहीं चाहिए, मजदूरों का वोट नहीं चाहिए, उनको लगता है कि हमारे पास ईवीएम मशीन है, किसी के समस्या का समाधान किए बगैर ही हमको वोट मिल जाता।
हम्म। आप उत्तर प्रदेश के रामपुर में बीते दिनों एक ऐसी घटना घटती है कि वहाँ पर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर में आस्था रखने वाले सत्रह वर्षीय सोमेश को सिर्फ साइन बोर्ड लगाने पर जो है उत्तर प्रदेश की पुलिस जो है गोली दागती है और वो गोली सीधे सोमेश को छाती में लग जाती है और सोमेश मौके पर जो है उनकी मौत हो जाती है। इस मसले को लेकर भीम आर्मी के मुखिया चंद्रशेखर आज़ाद जो है वहाँ उनके पीड़ित परिवार से मिलने के लिए जाते हैं और छः मांग भी करते हैं। लेकिन इस मसले को लेकर बहुजन समाज पार्टी के चीफ जो बहन कुमारी मायावती हैं उनका भी कोई ट्वीट नहीं आता है, कोई बयान नहीं आता है। वामन मेश्राम साहब का भी कोई बयान नहीं आता है। बात करेंगे, वामन मेश्राम जी के काफ़ी समर्थक हैं, भारतीय मुक्ति मोर्चा पार्टी के जो है बिहार के प्रदेश अध्यक्ष हैं। स्वागत है जी।
बहुत बहुत धन्यवाद।
आपके नेता काहे नहीं बोलते हैं कहीं एट्रोसिटी होता है दलितों के साथ, तो सिर्फ ईवीएम पर आप लोग सवाल उठाइएगा।
सबसे पहले तो जानना है कि एट्रोसिटीज क्यों हो रहा है। जो हमारे ऊपर S C S T O B C के ऊपर आए दिन हमेशा नए अत्याचार जो हो रहा है, कहीं मतलब कि मूछ रखने पर, कहीं घोड़ी चढ़ने पर, कहीं मतलब कि रविदास हो या बाबा साहब की जयंती मनाने पर या कई मुद्दों को लेकर आप देखेंगे तो हमेशा हमको मतलब कि इस व्यवस्था का शिकार होना पड़ रहा है।
हम्म। हम्म, हम्म,
तो ये हमें गोली से या जो भी हथियार से हमको हत्या किया जा रहा है, इसका मूल कारण है कि भारत में ब्राह्मणवादी व्यवस्था चल रहा है।
हम्म। भारत में ब्राह्मणवादी व्यवस्था चल रही है, तो लोकतंत्र में चल रहा है, क्या है अब लोकतंत्र में नहीं जिंदा है?
हाँ, ब्राह्मणों की व्यवस्था जब लोकतंत्र नहीं चल रहा है, लोकतंत्र लोकतंत्र नहीं है, लोकतंत्र मात्र कहने का है।
हम्म।
लोकतंत्र स्थापित करने के लिए हमारे महापुरुषों ने जो कुर्बानी दिया था, वास्तविक लोकतंत्र स्थापित करने के लिए कुर्बानी दिया था, लेकिन आज के तारीख में ये डेमोक्रेसी नहीं बल्कि ब्राह्मणोक्रेसी चल रहा है।
हम्म। अच्छा।
डेमोक्रेसी में सारे संवैधानिक जो संस्थाएँ हैं वो ब्राह्मणों के नियंत्रण और निर्देशन में काम कर रहा है।
हम्म। अच्छा।
वास्तव में लोकतंत्र होता तो लोकतंत्र एक ऐसी व्यवस्था है जहां कमज़ोर से कमज़ोर, पीड़ित से पीड़ित, दुखी से दुखी, मतलब कि लोगों की आवाज़ जिस तंत्र में सुना जाता है उसको लोकतंत्र कहा जाता है।
हम्म। हम्म, हम्म, तो सुना नहीं जा रहा है।
यानी कहाँ सुना जा रहा है? आप खुद कह रहे हैं कि रामपुर में जो मतलब कि उनके साथ गोली से मतलब पुलिस खुद जो खुद लोकतंत्र के रक्षक प्रहरी मतलब कि जिनको लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए केवल रख, रखा गया है कि
ये बताइए, वहाँ पर जो है पुलिस गोली मारती है, दलित बच्चा को लग जाता है सुमेश को, तो इसमें आप ब्राह्मणवादी व्यवस्था से क्यों रिलेट करके बोल रहे हैं?
क्योंकि दलित के साथ ही बार बार ये घटनाएं आए दिन होते रहता है।
हम्म।
तो समाज व्यवस्था अगर पढ़िएगा, जानिएगा, समझिएगा तो समाज व्यवस्था में जो चार वर्ण व्यवस्था बनाया गया है, चार ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, दलित को इस वर्ण व्यवस्था के अंदर ब्राह्मणों ने नहीं रखा है, यानी अछूत घोषित किया है, आउटकास्ट घोषित किया है, जिसके चलते यह हमें दिन देखना पड़ रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
आज भी आप बहुत से लोग कहता है हम लोगों से कि छुआछूत ऊंच नीच जाति व्यवस्था अब नहीं काम कर रहा है।
हम्म।
भले जाति व्यवस्था अलग तरीका से काम कर रहा है। देखिएगा कि संवैधानिक संस्था, संस्थानिक अत्याचार हो रहा है, संवैधानिक अत्याचार हो रहा है।
हम्म। हम्म।
जो भी संवैधानिक संस्था है उस संस्था में हमारे बच्चों को एंट्री रोक लगाया जा रहा है।
हम्म।
जैसे लेटरल एंट्री हो गया, कलेजियम सिस्टम हो गया, तमाम जो भी ई डब्ल्यू एस हो गया, ये हमारे बच्चों को माने संवैधानिक संस्थाओं पर माने जो नियंत्रण होना चाहिए वो नहीं हो रहा है।
हम्म। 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 तो कैसे होगा सर?
तो ये व्यवस्था जब तक चलता रहेगा, ये जो ब्राह्मणों की व्यवस्था है, जो मूल कारण है, सभी समस्याओं का मूल कारण है।
कौन सी व्यवस्था? तो कैसे खत्म होगा? हम्म।
जो भी घटनाएं देश में केवल दलित के साथ नहीं हो रहा है,
हम्म।
वो भी इसी के साथ हो रहा है,
तो सोल्यूशन बताइए, क्या है सोल्यूशन?
क्षत्रियों के साथ हो रहा है। आप छोड़िए ना, क्षत्रिय के साथ हो रहा है।
एक साथ हो रहा है।
बड़ा हैरान करने की बात है।
हम्म।
अहिर के साथ आपने उत्तर प्रदेश में देखा, देवगी
हम्म।
देखा ना कि हाँ, देवरिया में देखा ना, उत्तर प्रदेश देवरिया में, राजस्थान में मतलब कि क्षत्रिय के साथ देखा।
देवरिया में हम्म। हम्म।
तो जो अहिर और क्षत्रिय ब्राह्मणों के व्यवस्था के समर्थक बने हुए, उनके साथ अत्याचार हो रहा है।
हम्म।
आप इसे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कोई बाकी नहीं है इस व्यवस्था में।
वही तो पूछ रहे हैं सर, तो फिर अत्याचार होगा तो बोलिएगा नहीं आप लोग?
तो सारे इसका तो हम धिकार करते हैं, माने जो ये घटनाएं आयो दिन हो रहा है तो इसका लेकिन ये हर पाँच मिनट पर मतलब कि हो रहा है।
हम्म।
भारत के धरती पर ये केवल उत्तर प्रदेश के रामपुर की घटना नहीं है, हर रोज रामपुर की तरह घटना हो रहा है देश में।
लेकिन रामपुर पर तो कुछ बोलना चाहिए आपके नेता को,
ठीक ना। हम लोग मतलब कि सारा जड़ से व्यवस्था को मिटाने के लिए, ताकि अन्याय अत्याचार जो हो रहा है, ईवीएम को हम लोग पकड़े हैं।
हम्म। हम्म।
ईवीएम से उसको लग रहा है कि हमें एससी एसटी का वोट नहीं चाहिए, एससी का वोट नहीं चाहिए।
हम्म।
किसान आंदोलन में देखे कि गोली वहाँ भी लगा, किसान मर गया कि पच्चीस साल का बच्चा वहाँ सर में गोली लगने से मरा कि नहीं मरा?
मरा।
तो उनको किसान का वोट नहीं चाहिए, मजदूरों का वोट नहीं चाहिए, उनको लगता है कि हमारे पास ईवीएम मशीन है, किसी के समस्या का समाधान किए बगैर ही हमको वोट मिल जाता है।
हम्म। आप आपके नेता जो है सुखदेव गोगामेड़ी की मौत होती है तो उस पर ट्वीट कर देते हैं, एक दलित बच्चा की मौत होती है उनका ट्वीट तक नहीं आता है सर। तो क्या लगता है आप कह रहे हैं कि ईवीएम का मुद्दा ठीक है, मानते हैं ईवीएम ईवीएम का मुद्दा मानते हैं, तो क्या आप मानते हैं कि चंद्रशेखर आजाद वहां पर जाकर गलती किए हैं?
हम ना हम ये कहना गलती नहीं कहेंगे, लेकिन चंद्रशेखर आज़ाद उस परिणाम पर चर्चा कर रहे हैं।
हम्म।
हम चाहते हैं कि चंद्रशेखर ये रामपुर में जाकर चंद्रशेखर गलती नहीं की है, लेकिन केवल परिणाम पर ही चर्चा करते रहेंगे, केवल एट्रोसिटीज पर ही चर्चा करते रहेंगे और एट्रोसिटीज का कारण को नहीं पकड़ेंगे, क्यों ही।
हम्म। हम्म। हम्म।
अच्छा, ये सवाल हम अपने से करें कि क्यों बहुजन समाज पर ही अत्याचार हो रहा है?
हम्म।
क्या कभी ब्राह्मणों को गोली मारते हुए बहुजन समाज का देखे कभी समाचार ऐसा?
नहीं।
कोई ब्राह्मणों के बेटी को पकड़कर घर से मतलब कि रेप कर दिया, चाहे किसी ब्राह्मण को पकड़कर हमने गोली मार दिया, कहीं बांध कर उसको मॉब लिंचिंग किया, ऐसा कोई घटना भारत में देखते हैं?
नहीं।
ऐसा नहीं, केवल बहुजन समाज के साथ ही ऐसी घटनाएं क्यों हो रही है? तो इसका कारण है कि बहुजन समाज ब्राह्मणवादी व्यवस्था में गुलाम है,
हम्म।
अधिकार संपन्न नहीं है। कांशीराम साहब कहा करते थे ना, जो शासक नहीं होता है उसका कोई इज्जत नहीं होता है।
हम्म। नहीं होता।
तो ब्राह्मण आज शासक हैं, हम गुलाम हैं इस व्यवस्था में।
हम्म। हम्म।
तो जब तक हम ये शासक नहीं बनेंगे, और शासक ईवीएम मशीन बनने नहीं दे रहा है,
तो तो आप एट्रोसिटी के खिलाफ तभी आवाज़ उठाएंगे जब ईवीएम पर आप लोग रोक लगाएंगे।
एट्रोसिटी स्वतः रुक जाएगा, स्वतः समाप्त हो जाएगा, इस देश के शासक हम बनेंगे।
हम्म।
अल्पसंख्यक ब्राह्मण ईवीएम के माध्यम से बहुसंख्यक बना हुआ है और बहुसंख्यक बनकर हमारे ऊपर अन्याय अत्याचार कर रहा है।
हम्म। हम्म।
ईवीएम उसको बहुसंख्यक शासन करती जमात बनाई है।
हम्म।
ईवीएम मशीन हमको शासन करती जमात हमको बनना चाहिए।
हम्म। लेकिन बना दिया तो।
पचासी परसेंट संख्या हमारी है, लेकिन साढ़े तीन परसेंट संख्या वाला शासक करती जमात बना हुआ है।
हम्म।
इसलिए ईवीएम को हटाना बहुत ज़रूरी है। ईवीएम हट जाएगा, आप मतलब कि देखिएगा भारत में अन्याय अन्याय अत्याचार नहीं होगा, ब्राह्मण डर जाएगा कि लोग शासक करती जमात अब बन गया है, अगर इनके ऊपर अगर किसी प्रकार का एट्रोसिटीज करेंगे तो उल्टा प्रतिक्रिया में हमारा जान जाएगा, जैसे देवरिया वाला घटना आपने देखा।
हम्म। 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 तो देखिए ये संतोष नागवंशी जी और थे, और जिस तरीके से रामपुर में घटना घटी है उसको लेकर पूरे प्रकरण पर इन्होंने बात किया, इनके नेता का उस पर क्यों नहीं जवाब आया उस पर भी उन्होंने बात किया। इसको आप कैसे देखते हैं कमेंट कर दीजिए। धन्यवाद।